हेलो एंड वेलकम फ्रेंड्स मैं हूं मंगेश और आप देख रहे हैं ब्लॉगिंग क्यों एन यूट्यूब चैनल तो दोस्तों आपको पता होगा पिछली कुछ वीडियो मैंने जेनरेट प्रेस प्रेमियम थीम और थ्राइव अर्किटेक्ट प्लगिन के बारे में बताया जिसकी मदद से आप जो है अपनी वर्डप्रेस की वेबसाइट को ब्यूटिफुल एक एक लाइटवेट वेबसाइट अपनी वेबसाइट की बना सकते जो जल्दी से जल्दी लोड होगी तो अगर आपने वह वीडियो नहीं देखिए तो आप चैनल पर जाके देख सकते हैं तो उन वीडियो पर मुझे काफी सारे कमेंट्स आयते और मैसेजिस भी आया थे कि भाई हमारी वेबसाइट ब्लॉगर पर है तो ब्लॉगर पर भी कुछ ऐसी थीम्स बताओ कुछ ऐसे टेंपलेट बताओ जिनका लोड टाइम बहुत कम हो और हमारी वेबसाइट अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं गया तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लिजएगा ऐसे अमेजिंग वीडियो देखने लिए तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं आज की नहीं वीडियो तो फ्रेंट्स जो भी छे या साथ जो टेंपलेट्स मैंने निकाले उन सभी का लिंक जो मैंने एक पोस्त में बना के नीचे डिस्क्रिप्शन में इस पोस्त का लिंक दे दिया है यहाँ पर आपको दिखेंगी निकी बेस्ट फ्री मोबाइल फ्रेंडली व्लॉगर टेंपलेट्स म्हींने आपको सबको दे राखा यहाँ पर उनका डेम भी द这个 चीज है यहاँ से आप डेम कर देखने dizer के Glow इनकी स्पीड इनका लुक वगरा है तो उसके बाद मैं आप सभी लोगों के लिए लेकर आया हूँ तो यहां पर आपको इनका डेमो भी देखने को मिल जाएगा और डाउनलोड लिंक भी आपको मिल जाएगा तो छे की छे थीम मैंने यहां पर उपन कर दी है सबसे पहली है बयाना फर्स उसके बाद है एक्समेग यह जो मैगजीन जैसी थीम है कुछ इस तरह की थीम आपको दिखेगी देखो जो भी थीम है सारी एकडम प्रोफेशनल थीम से है सबसे मेन बात यह जो थीम है बहुत ही लाइट वेट थीम है क्योंकि अगर आप लोगों को पता होग आप सभी लोगों ने देखा होगा कि गूगल सर्च कंसोल में भी स्पीड वाली जो चीज है अपडेट हो गई है कि आपकी वेबसाइट के कौन से पेज़िस लो है कौन से पेज़िस फास्ट है तो उसकी रिपोर्ट भी गूगल सर्च कंसोल देने लग गया तो इसका जाएंगे अब बयाना फर्स देखिए यहां पर एड भी लगा सकते हैं अगर एक बिल्कुल पर्फेशिनल वेब साइट है यहां यहां पर नगेलेट से लिएसमें टो यहां जिसमेघ टाएद जो कि मैं पर्सनली इस यहां पर मेरी blogger पर जितनी भी website हैं तो यहाँ पर इस theme को यूज कर सकते हैं बहुत सारे benefits हैं इस theme के उसके बाद अगर आप देखेंगे SEO boost तो यह भी काफी अच्छी theme है उसके बाद लास्ट आती है हमारी write-up अब जो important आपको यहां पर हर इमेज के नीचे लिए अब हम सब को यहां से copy करेंगे और इन सब की speed एक एक करके चेक करेंगे यहां पर देखेंगे पेस्पीड इंसाइट खुला हुआ है पहला मैंने डाल दिया उसके बाद दूसरा है यह x mag इसको मैंने copy करा इसको second में मैंने यहां पर डाल दिया उसके बाद third वाले यह जो है start SEO इसको मैंने copy करा इसमें भी डाल दिया उसके बाद यहां पर देखिए SEO boost यह भी काफी अच्छी और काफी popular theme है इसे मैंने select करा और इसे भी डाल दिया उसके बाद fifth one जो है यहां पर अगर आप देखेंगे यहां पर यह जो है mag one इसको मैंने डाला इसको यहां पर डाल दिया और उसके बाद जो last one है हमारी write up इसको मैंने लिया और pay speed inside में डाल दिया अब देखिए इनकी जो है speed check कुरिए तो यहां से आपको idea मिल जागा देखिए सबसे पहली थी byana first यहां पर देखिए इसकी mobile पर speed बिना कुछ करे 88% है mobile पर speed इसकी 88% है तो definitely आप इसे यूज कर सकते क्योंकि आज करके time में most of the user mobile से है desktop पर देखेंगे यहां पर desktop पर देखिए 98% है उसके बाद जो दूसरी हमारी theme थी यह जो थी xmag अगर इसकी speed check करें हम तो इसकी अभी हो रही है इसकी होने देते हैं उसके बाद third वाली पर आ जाते हैं यह देखिए start SEO जो theme थी start SEO इसकी अगर हम देखिए desktop पर 95% है mobile पर 49% है और desktop पर 98% है उसके बाद अगर आप Mac1 की theme यूज़ करेंगे तो Mac1 में देखिए यहां पर बहुत सारे previews इतने सारी post दिखती है home page पे तो यह आप कम कर देंगे तो automatically speed भी आपकी कम हो जाएगी यह देखिए Mac1 की mobile पर 40 है और desktop पर 82 है उसके बाद अगर हम बात करें जो write-up ह उसकी mobile पर 47 है और desktop पर 94 है तो यह सारी चीजे हैं बहुत ही बढ़िया team है personally मैंने यहां पर थोड़ी research करके निकाली है तो इन पर जैसे जैसे काम करोगे अब यह जो है desktop पर बहुत हो की काफी अच्छी है कुछ की कम है जैसे कि अगर आप देखिए desktop पर इसकी Mac1 की 40 है तो यह 40 क्यों दिखा रहा है क्योंकि अगर आप यहां पर देखेंगे Mac1 पर इतने सारे options दे रखे हैं homepage पर इतनी सारी बड़ी-बड़ी images दे रखे हैं तो इनको जैसे मानलों कुछ section जो आपके necessary नहीं होंगे जो आपको नहीं चाहिए वह हटा दोगे तो आपकी speed automatically कम हो जाए तो यह छे बहुत ही बड़ी है template से आप जाके यूज कर सकते हैं description में मैंने इसका link दे दिया यहाँ पर आपको demo link भी मिल जाएग और download link भी मिल जाएग आप खुछ से भी check out कर सकते हैं तो दोस्ता आई hope आपको video पसंद आई होगी आपको अपने लिए जो भी best लगता ही व फ़न झाल झाल